नमस्ते दोस्तों, marble flooring Jitendra sharma में आपका स्वागत है। दोस्तों देखिए, आज के वीडियो में आपको मैं देखिए जैसा कि आप देख रहे हैं ये mixture machine देखिए, और जो वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ ये मैन्युफैक्चर ही यहीं पे है, फैक्ट्री यहीं पे है। और यहाँ पे मैंने पहले भी वीडियो बनाए थे और कोई यहाँ की कंप्लेन नहीं है अभी तक, और ऐसा इंडिया का कोई कोना नहीं है जहाँ पे आ, सुरेश जी ने मशीन सप्लाई नहीं की हो। तो देखिए जैसे कि मैं आपको ये पूरा concrete mixer machine, इसमें कितने पैटर्न आते हैं, और दूसरा ये देखिए ये लिफ्ट है, और दूसरा एक और देखिए मंकी लिफ्ट है इधर, और ये ट्रॉली है, सभी मैं इसमें जानकारी दूंगा। तो मिलाता हूँ मैं यहाँ के ओनर है आ, सुरेश जी। नमस्ते सुरेश जी।
नमस्ते सर।
सुरेश जी, सबसे पहले अपना परिचय दीजिए कि आपके पास में क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल है।
आ, सर मैं Suresh Sharma, श्री के विश्वकर्मा इंजीनियरिंग का ओनर हूँ और पिछले दस साल से आ, ये मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, construction equipment बनाते हैं।
हाँ। हाँ।
आज हमारे को दस साल पूरे हो गए हैं और उसके दस साल में हमने सारा ऑल ओवर इंडिया में माल सप्लाई किया है।
हाँ। हाँ।
ऑल ओवर इंडिया में कश्मीर से लगाकर कन्याकुमारी तक एक भी स्टेट हमारा बाकी नहीं छूटा है।
हाँ। हम्म।
और आप लोगों का अच्छा आ, साथ रहा है, अच्छा आपका रेस्पॉन्स रहा है, इसी से हम चल रहे हैं। और हमारा मेन विज़न यही है कि कभी भी हम क्वालिटी में कंप्रोमाइज़ ज़िंदगी में नहीं करते हैं।
हम्म, हम्म। तो सुरेश जी ये बताइए, एक आपने एक्सपोर्ट भी तो की थी मशीन, कहाँ गई थी वो?
जी, वो नाइजीरिया गई थी हमारी एक मशीन, एक्सपोर्ट की थी।
हाँ। हाँ।
अभी एक साउथ अफ्रीका का और ऑर्डर चल रहा है, तो कंफर्म हो जाएगा दो चार दिन में, तो साउथ अफ्रीका भी भेजेंगे मशीन।
हाँ। दोस्तों देखिए, सबसे पहले इसका लोहे का क्वालिटी देखिए, हैवी लोहा यूज़ कर रखा है सभी मशीनों में, और अभी तक तो इस पर रिपेयरिंग का बहुत ही कम चांस, 99% चांस तो रिपेयरिंग का अभी तक आया नहीं है। और सुरेश जी ये बताइए, इस मशीन के बारे में आप जानकारी दीजिए कि ये mixture machine है तो कितनी टाइप की आती है?
सर, आ, mixture machine यूँ तो चार पांच प्रकार की बनती है।
हाँ।
हमने सब mixture machine में अलग अलग वर्जन से बनाया है, सुविधा के अनुसार।
हाँ।
कहीं किसी के आ, स्पेस कम रहता है तो उसके हिसाब से हम मिक्सचर बनाइए, किसके अच्छा स्पेस है, फुल इफिशिएंसी से काम करना है तो मिक्सचर बनाइए।
हाँ।
अभी हमने एक नया प्रोडक्ट बनाया है बायरों की डिमांड के को लेकर कि ये इसको two pole mixture with lift कहते हैं, टू पोल में।
हाँ। हाँ। हम्म।
इस हाँ, इसमें ढाई पाँच की चैनल और हेवी ड्यूटी टाटा की चैनल ले रखी है हमने।
टू पोल, हाँ। हाँ।
और इधर आएगा, इसमें बकेट वगैरह बहुत काफ़ी हेवी ले रखा है हमने।
हाँ।
और इसमें ये जो बेल्ट सिस्टम दे रखा है लिफ्टिंग के लिए, ये इसमें पहले दो बेल्ट रहते थे, अब तीन बेल्ट कर दिए हैं, काफ़ी हेवी कर दिया है।
हाँ।
और ये चेन स्पॉकेट दे दिया ऊपर विंच के लिए, वो उधर बताइए आप, वो विंच है इसका, हेवी ड्यूटी विंच इधर आएगी।
हाँ।
और ये इसमें इंजन सबसे बढ़िया चौदह एच पी का इंजन है, अच्छा हेवी ड्यूटी इंजन है।
हाँ। हाँ हाँ।
इसके हिसाब से इतना गुड मैच हो गया है इंजन।
हम्म।
हमने कम से कम भी 10-12 पीस अभी अब तक हमने सेल आउट कर दिए हैं, कहीं कोई तकलीफ नहीं है।
हाँ।
मैं नॉन मेंटेनेंस फ्री मशीन बनाई है।
हाँ।
हमारा फैक्ट्री का मेन विज़न और यही रहता है कि क्वालिटी में हम कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करते हैं।
हाँ।
बैठे बैठे यही दिमाग लगाते हैं किस तरह से हम इम्प्रूवमेंट करें ताकि आगे वाले बायर को कोई समस्या पैदा नहीं हो।
हम्म हम्म।
ठीक है, अब इसमें हमने आगे ये 200 फीट 12 एम एम का वायर रोप दे रखा है, 200 फीट लंबा, और ये विंच दे रखा है।
दो सौ फीट। हाँ।
यहाँ पे हमने थ्रस्ट बेरिंग दे रखा है, क्लच सिस्टम दे रखा है।
हाँ। हाँ।
आप अगर छोड़ दोगे तो ऑटोमेटिक इस लीवर से क्लच सिस्टम से ब्रेक लग जाएगा। ठीक है, उसके अलावा इमरजेंसी लॉक दे रखा है हमने, ये ये 40 एम एम का लॉक दे रखा है, ये इमरजेंसी ये लॉक है इसका ऊपर।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
और काफ़ी हेवी मशीन है। ड्रम की साइज़ हमारे पूरा उनचालीस इंची का पूरा है, सवा बैग डेढ़ बैग का माल मिलेगा इसमें।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ।
बारह एम एम, आठ M M, six M M का हमने शीट दे रखा है इसमें।
हाँ।
ये थाली गियर वगैरह काफ़ी हेवी दे रखे हैं, मूविंग वगैरह में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ।
बहुत ही गुड मशीन है।
हम्म हम्म हम्म।
टायर हमने इसमें आप देखिए 616 के नए टायर दे रखे हैं और इसके आगे टोर्चन कैंची जिसको बोलते हैं ये भी हमने डेढ़ तीन की चैनल में दे रखी है हेवी।
हाँ। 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 हाँ।
और इसका ये बीस एम एम का टोर्चन आगे हमने लगा रखा है।
हम्म। हाँ।
मशीन में क्वालिटी में कभी कंप्रोमाइज़ करते ही नहीं, ना करेंगे।
हम्म।
हमारा विज़न ये रहता है कि इम्प्रूवमेंट करें। जब से पहले हमने यहाँ पत्ती लगाई थी तीन एम एम की पत्ती, तो वो हमारे को ठीक नहीं लगा, तो हमने ये सरिया लगा दिया है सोलह एम एम का, तो इससे स्टीयरिंग वगैरह काफ़ी मजबूत, ये सब एम एस के कर दिए।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
तो दिन भी दिन हम इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं। ये हमने आगे टूल बॉक्स दे रखा है, इसमें आप कोई भी टूल वगैरह रखें, मशीन का टूल, स्पैनर वगैरह कुछ भी रख सकते हैं इसमें।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
ये है दूसरा इसका छोटा वर्जन जिसको हम बोलते हैं, इसको तो two pole lift with mixer बोलते हैं।
हाँ। हाँ। Two pole lift with mixture. हाँ।
हाँ, एक ही इंजन से लिफ्ट भी चलेगा और ये वाला चलेगा।
हाँ।
इसमें पचपन फीट हाइट के हम चेन, हाँ ये इसको बकेट बोलते हैं।
अच्छा, ट्रॉली भी है इसके साथ में, ये लिफ्ट।
इसका माल इसमें खाली होगा, ये बकेट अप करेगा।
हाँ। अच्छा। हम्म।
ठीक है, अब इसमें हमने चार दो की ये चैनल दे रखी है, एक्सटेंशन करते रहो नट बोल्ट सिस्टम में, और पचपन फीट हाइट कवर करेगी ये।
हाँ। हाँ। पचपन फीट हाइट कर रही।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
दोस्तों देखिए, ये लिफ्ट ऐसी है कि इसमें आप कंक्रीट मिक्सचर में, में, में मसाला भी मिला सकते हैं और इसके साथ में लिफ्ट है, यही है ना?
हाँ जी, हाँ जी। एक इसका सेकंड वर्जन है, ये अभी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में चल रहा है।
हाँ। हाँ।
इसमें पहले क्या है कि ये सिंपल मिक्सचर थी, जैसी वो मिक्सचर है ऐसी सिम, ये बताना भैया, ये वाली मिक्सचर, तो इसको हमने जैसे ये वाला नीचे चेचिस वगैरह थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट करके इसमें इसको विंच में हमने नीचे दे दिया है।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
ठीक है, इसमें ये टावर लगा दिया है, टावर पचास फीट हाइट के टावर आते हैं इसमें, और ये पूरा सेटअप आता है कंप्लीट।
हाँ। हाँ। हम्म।
और एक सबसे बड़ा हमने ये किया है कि ये टावर जैसे पचास फीट हाइट पे ये झूला माल लेके चढ़ता है, अप्रोक्सीमेट इसका वजन 800 केजी होता है माल समेत।
हाँ। हम्म हम्म।
तो ये ऊपर जब रोकते हैं ब्रेक पे तो ये क्या है, जंप लेते हैं टावर, तो वो जंप हमने ख़त्म करने के लिए, जंप लेने से क्या होता है कि ये वेल्डिंग वगैरह यहाँ से टूट जाता है।
हाँ। हाँ।
उसके हमने इसको सस्पेंशन स्प्रिंग दे दिया है, तो इसका सारा लोड इस सस्पेंशन स्प्रिंग ले लेता है।
हाँ।
जहाँ रोकते हैं तो इसका सारा जो वजन है टावर पे नहीं आके नहीं, ये इन स्प्रिंगों पे एडजस्टमेंट हो जाता है।
हाँ हाँ।
ये हमने अभी जस्ट इम्प्रूवमेंट किया है। इसके नीचे विंच वगैरह लगा रखा है, इधर आइए आप, इसमें भी कैंची वगैरह हेवी कर रखी है।
हाँ।
और ये कम से कम भी इसको हम पिछले तीन साल से बना रहे हैं।
हाँ।
तीन साल में कम से कम यूँ मान के चलो आपने पचास पीस हमने इनको निकाल दिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं।
हाँ हाँ।
ये सारा माल सबसे ज़्यादा उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, एमपी, बांसवाड़ा, लोकल में बोलो तो बांसवाड़ा और चित्तौड़, अपना इधर अजमेर और जोधपुर, इधर इस सारे एरिया में इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। इसकी डिमांड।
क्योंकि आ, दूसरे लोग लिफ्ट का अलग इंजन लगाना पड़ता है, तो एक भराई पे आप अगर छत का अपने करते हैं तो दो इंजन का डीजल जलता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
इसमें एक इंजन में एक का मेंटेनेंस ही आएगा और एक इंजन का ही डीजल जलेगा।
हम्म। हाँ। अच्छा, ये भी जो आपने जो लिफ्ट देखी वो भी इससे कनेक्ट है क्या?
हाँ, इसमें लिफ्ट कनेक्ट कर दिया ना, ये तो इसका ड्रम घुमाने का हो गया, उसी से नीचे हमने विंच दे रखी है, इस विंच से टावर का ये माल जो है ऊपर चला जाएगा।
हाँ। हम्म। हाँ।
ये इसमें भी चौदह एच पी का हमने हेवी ड्यूटी इंजन डाल रखा है, चौदह एच पी का इंजन है, हेवी ड्यूटी इंजन है।
हाँ। हम्म। तो इसमें और हेवी आते हैं इंजन का, ये चौदह एच पी रहते
नहीं, इसके लिए सफिशिएंट है ना, मैकेनिज्म के हिसाब से चौदह एच पी इसकी रिक्वायरमेंट रहती है, चौदह एच पी के डालते हैं।
हम्म। तो इसमें कोई आपको डीजल का आइडिया है, डीजल कितना लेता है?
हाँ सर, ये सारे दिन में अगर चलेगा तो फुल लोड पे भी आप चलोगे तो पौन लीटर से आठ सौ एम एल तक का डीजल खाएगा, और आइडल तो ये आधा लीटर चार सौ एम एल एक घंटे का बता रहा हूँ एवरेज।
हाँ। नहीं, एक घंटे में? हाँ। मोटा मोटे एक घंटे में एक लीटर मान सकते हैं।
एक लीटर तो ज़्यादा हो जाता है, एक लीटर तो नहीं होता है, पौन लीटर से आठ सौ एम एल तक का डीजल खपत होती है इसमें।
हम्म। और जो ये ऐसी से पड़ी हुई है, ये इनकी है क्या?
हाँ जी, ये नई बन रही है, एक दो तीन चेची से भी लगा रखी है, तो ये इसका आ, इसी का है, इसका ऑर्डर है अभी, तो ये तीनों अभी निर्माणाधीन है, चल रहा है।
हम्म। हाँ। हम्म। तो सूरज जी ये बताइए, अगर ये मशीन इसका प्राइस रेंज क्या रहता है?
सर प्राइस रेंज एक्चुअली हम बता नहीं पाते हैं क्योंकि हमारे मार्केट में लोहा प्लस माइनस होता रहता है।
हाँ। हाँ।
बीच में लोहा काफ़ी महंगा था तो उसमें पैसा बढ़ाना ही पड़ता है।
हाँ।
अभी लोहा नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा है तो रेट तो आप मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, जब जो कंडीशन में जो रेट चल रही है उसी हिसाब से रेट का वो कोई इशू नहीं
हम्म। हम्म हम्म। तो अभी आपके यहाँ पे जो स्टार्टिंग प्राइस हो जाती है वो क्या रेट से हो जाती है?
है। स्टार्टिंग तो यूँ mixture machine का चलो तो नब्बे हज़ार से mixture machine चालू है।
नब्बे हज़ार से।
हाँ
हाँ। और हेवी लेते हैं तो थोड़ी बढ़ जाती है रेट।
हाँ बढ़ जाती है। अब जैसे ये इसमें two in one mixture with lift है तो इसका थोड़ा ज़्यादा रहेगा पेमेंट।
हाँ। हम्म हम्म।
हाँ
और और ये दूसरा, और ये खाली ये लिफ्ट?
सर, ये मंकी लिफ्ट है।
हाँ।
ये अपने क्या होता है कि जो आ, पाँच आठ मंजिल दस मंजिल मेटल ऊपर चढ़ाना है, बिल्डिंग के बाहर से ये मंकी लिफ्ट ऊपर करेगी।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
इसमें साहब सबसे बड़ी अभी हमने जो इम्प्रूवमेंट करवाया है, ये जो मोटर है, पहले क्या है वायर जब लूज होता है और वापस समेटता है इसमें, तो ये वायर के ऊपर वायर चढ़ जाता था, इसलिए हमने इसको एक रोलर लगा दिया प्रेशर वाले।
हाँ। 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 हम्म हम्म। अच्छा हाँ ये रोलर हाँ।
हाँ ये रोलर, तो इसको प्रेस करके रखता है तो वायर रोप एक जैसा चलता है, उल, उल, उलझता नहीं।
हम्म। हम्म, वायर पे वायर नहीं आता है। हम्म।
दूसरा जाएगा तब ये इलेक्ट्रिसिटी से जाएगा ऊपर, एक मिनट में पंद्रह मीटर की हाइट कवर करेगा, ठीक है।
हाँ। लगभग पचास फीट का हो जाएगा।
हाँ, और वापस नीचे आएगा तो बिना पावर के आपकी इस क्लच को डाउन कर दो तो स्पीड से ट्रॉली नीचे आ जाएगी।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
और इसमें दो फैन लगे हुए हैं, मोटर गर्म नहीं होती है, सुबह से शाम तक चलाओ।
हाँ। हाँ।
ये दो फैन लगा दिए हैं इसमें, दोनों फैन मोटर को कूल रखते हैं।
हाँ। हम्म।
और थ्री एच पी की मोटर है और ये 700 किलो लगभग वजन ले लेती है।
हाँ।
वैसे कंपनी हम 1000 किलो का कहते हैं, पर 700 किलो एलाउ करते हैं।
हाँ। हम्म हम्म। तो लगभग इसकी क्या रहेगी प्राइस आपकी?
सर इसकी पचपन हज़ार रुपये रहे, रहेगी।
हाँ।
और एक इसमें हल्की भी आती है, वो टू एच पी की मोटर लगती है, वो करीब फोर्टी फाइव के समथिंग रहेगी।
हम्म।
पर आ, सबसे ज़्यादा इसका वो ज़्यादा रहेगा, इफिशियंसी इसकी ज़्यादा रहेगी।
हम्म हम्म हम्म। तो इस पर आठ सौ किलो वजन बोले ना?
हाँ, आठ सौ किलो आप उठा सकते हैं, मार्बल के इस बड़े बड़े स्लेब वगैरह सारा उठा सकते हैं।
हम्म हम्म। तो ये जो ये रस्सा है ये कितना केजी ले लेगा ये?
ये एट एम एम का एस एस का वायर रोप है और ये चालीस मीटर लेंथ का आएगा, चालीस मीटर।
हम्म। चालीस मीटर लेन का।
आपको कम चाहिए तो कम भी कर सकते हैं, पर चालीस मीटर कंपनी फिटेड आता है तो आपको एक मंजिल, दो मंजिल या चार मंजिल काम करना है तो बाकी का स्टोर में पड़ा रहेगा, ऐसी कोई वो नहीं इशू।
हम्म। हाँ। तो सुरेश जी मान लीजिए एक सिंगल ये ट्रॉली क्या रेट की है?
हम्म सर ये डबल टायर वाली ट्रॉली, इसके साथ डबल टायर वाली ट्रॉली ही चलती है।
हाँ नहीं तो ये क्या रेट की होती है?
सर ये छः हज़ार रुपये की ट्रॉली रहती है, इसमें हैंगिंग चेन लगा के वो एक्स्ट्रा खर्चा रहता है, हैंगिंग चेन का पाँच सौ रुपये और मान लो, और टैक्स वैक्स करके छः हज़ार आठ सौ के समथिंग अभी की रेट बता रहा हूँ मैं, प्लस माइनस हो सकती है रेट।
हाँ। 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 हम्म। तो मान लो सुरेश जी कहीं पे भी मशीन आपने दी ठीक है?
जी
वहाँ कोई टेक्निकल इशू आ गया तो उस उसका आप क्या करेंगे?
बिल्कुल सर, बहुत आपने बहुत ही अच्छा सवाल पूछा। बहुत से लोग क्या करते हैं, माल देने के बाद अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म कर देते हैं।
हाँ।
हमारे ऐसा नहीं है।
हाँ।
फर्स्ट बात है, हम जो भी मैन्युफैक्चरिंग करते हैं एक साल की हमारी गारंटी रहती है, ठीक है।
हाँ।
हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग है उसकी एक साल की गारंटी देते हैं।
हाँ।
आज दिन तक हमने उड़ीसा भी माल भेजा, वेस्ट बंगाल भी भेजा, नेपाल भी गया माल, इधर अपना कटनी वगैरह एमपी में काफ़ी दूर गया, जबलपुर वगैरह हमारे यहाँ से करीब 600-800 किलोमीटर, पर आज दिन तक वैसे कोई शिकायत आई नहीं।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म हम्म।
और आ भी जाती है तो हमारे इंजीनियर हैं वो साइट पे आज जैसे सपोज बॉम्बे से कोई फ़ोन आया साहब आपकी मशीन कोई मिले, उसका वीडियो मंगाते हैं।
हाँ।
हाँ। ज़रूरत होती है हमारे को, नहीं साहब हमारी मिस्टेक से ऐसा हुआ है, तो तुरंत उसी समय इंजीनियर को वहाँ भेज देते हैं।
हम्म। हाँ हाँ।
वो सारा खर्चा जो होता है हम वहन करते हैं।
हाँ हाँ।
पार्टी, अगर पार्टी की आगे कोई मिस्टेक से कुछ हुआ है तो सारा खर्चा पार्टी को देना है।
हम्म। तो पार्टी की तरफ से क्या क्या मिस्टेक हो सकती है?
जैसे अब ये ले गए कहीं पलटी कर दी या कोई ऊपर कोई वजन गिरा दिया, कुछ हो गया, टूट भांग कर दी, आप समझे ना मेरी बात को, कोई एक्सीडेंटल को काम हो गया तो वो पार्टी की जिम्मेवारी।
हाँ। हाँ। हाँ समझ गया।
बाकी टेक्निकली कोई इशू आता है, हमारे मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट आता है, तो वो सारी जिम्मेवारी हमारी।
हाँ। हाँ।
इसीलिए मैंने आपको पहले भी कहा था कि हम क्वालिटी में ज़िंदगी में कभी कंप्रोमाइज़ न करेंगे न करते हैं।
हम्म हम्म।
चाहे कस्टमर को समझ में आए तो ठीक है, ट्रस्ट, हम ट्रस्ट जीतना चाहते हैं लोगों का, यही हमारा मेन विजन रहता है।
हम्म। दोस्तों देखिए, अगर आपको ऐसी मशीनों की ज़रूरत है तो मैं सूरज जी का पूरा बायोडाटा मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा और आप मंगवा सकते हैं। काफ़ी यहाँ पे क्वालिटी का काम है और मैन्युफैक्चरिंग इनकी है। देखिए वो साइड में देखिए वो ट्रॉली पड़ी हुई है। और हाँ सुरेश जी कुछ बोलना चाहिए?
हाँ, मैं एक बायर से, सभी बायर से निवेदन करता हूँ, आपका स्नेह प्रेम बना रहा, इसीलिए हम आज इस स्टेज पे पहुँचे हैं।
हम्म।
दूसरी बात ये, जैसे ये ये वाली अपने बेसिकली mixture machine बोलते हैं इसको, ये तो आपको रेडी स्टॉक में जब भी आओगे मिल जाएगी, लेकिन वो टू पोल वाली लिफ्ट, हाँ, और वो टावर वाली लिफ्ट बोलते हैं उसको, इनके लिए 20 दिन से 15 दिन की वेटिंग रहेगी।
हाँ। हाँ। टू पोल वाली वो। हाँ। हाँ।
अभी आज की कंडीशन की बात कर रहा हूँ, वैसे हम स्टॉक करने की कर रहे हैं, पर आगे से आगे एडवांस ऑर्डर आते रहते हैं, तो किसी भी बायर को चाहिए बाई लक चांस हो सकता है, रेडी भी मिल सकती है।
हाँ। हम्म।
बाकी 15 से 20 दिन इस दोनों का वेटिंग रहता है ऑर्डर देने के बाद में।
जैसे कि मान लीजिए किसी पार्टी ने फ़ोन किया, ठीक है, टू पोल वाली उसको मशीन चाहिए, तो उसका टर्म्स एंड कंडीशन क्या रहेगा, कितना परसेंट एडवांस रहेगा?
जी हाँ जी सर, सर अगर टू पोल वाली की बात करें तो जो हमारी रेट है उसका पैंतीस परसेंट तीस परसेंट उसको एडवांस देना होगा।
हाँ। हम्म।
उसके बाद हम काम यहाँ से चालू रहता है वैसे काम तो, और फिर पंद्रह या बीस दिन का हम उनको समय देते हैं, उससे पाँच से सात दिन पहले और पैसा डलवाना पड़ेगा, और बाकी का बैलेंस अमाउंट जिस दिन डिलीवरी होगी उस दिन उनको पेमेंट डलाना पड़ेगा।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। हाँ।
हम उनको बिल बिल्टी सारी व्हाट्सअप कर देंगे, वो कंफर्म कर लेंगे कि हाँ साहब मेरा माल इस ट्रांसपोर्ट में बुक हो गया, तो वो पेमेंट डलवाएंगे, उसके बाद ही माल यहाँ से डिलीवर होगा।
हाँ। हाँ। अच्छा देखिए आइए सुरेश जी का फैक्ट्री का मैं टूर करवाता हूँ। जो
अभी हमारे एक यूनिट का और काम चल रहा है, जो कलड़वास रिको में हमारी यूनिट नई एक और सेकंड यूनिट कर रहे हैं, उसका नाम रहेगा श्री के विश्वकर्मा इंडस्ट्रीज, ठीक है।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
उसका एड्रेस ये रहेगा G one three forty C industrial area RIICO Kaladwas.
हाँ। हाँ। हम्म।
ये हमारा वहाँ का एड्रेस रहेगा। फर्स्ट यूनिट तो ये है, सेकंड यूनिट वहाँ जा रही है।
हम्म।
तो वहाँ पे भी आ, अगले नए साल से सब सेवाएं सुविधाएं मिल जाएगी। वहाँ पे सीएनसी वगैरह लेथ वगैरह लगा रहे हैं थोड़ा इम्प्रूवमेंट करने के लिए, वहाँ थोड़ी मशीन अच्छी वगैरह लगा के, ताकि प्रोडक्शन फास्ट हो।
हम्म।
जैसे अभी कह रहा हूँ बीस दिन की वेटिंग चल रही है, इस वेटिंग में आपको और वेटिंग नहीं करनी पड़े।
हम्म। हाँ।
हम चाह रहे हैं कि आज ऑर्डर आए पाँच दिन में, दो दिन में, या स्टॉक माल रखें तो हैंड टू हैंड काम हो जाए।
हम्म हम्म। हाँ। देखिए दोस्तों, ये ड्रम भी यहाँ पे देखिए रेडी पड़े हुए हैं। ये देखिए, ये जो अगर आपको इंडिया के किसी भी कोने में आपको मशीन चाहिए तो पूरा एड्रेस मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से कांटेक्ट करके आप पूरी टर्म्स एंड कंडीशन के साथ में सुरेश जी से बात कर सकते हैं। धन्यवाद।